बहुत ही लीक्स और रूमर्स के बाद realme के X series के स्मार्टफोन्स यानी कि Realme X3 और Realme X3 Super Zoom India में लॉन्च होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, realme India के CEO Madhav सेठ ने ट्विटर पे ट्वीट कर कर ये कंफर्म कर दिया है कि दोनों ही स्मार्टफोन्स 25 जून को लॉन्च हो जाएंगे। वैसे तो Realme X3 में स्नैपड्रैगन 855 प्लस मिलने वाला है, जो कि पिछले साल का फ्लैगशिप प्रोसेसर था, और Realme X3 में बताया जा रहा है कि 765G का स्नैपड्रैगन प्रोसेसर मिलने को वाला है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में फिलहाल हम Realme X3 के बारे में जानते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि ये फोन कैसा होने वाला है। सबसे पहले Realme X3 के डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं। Realme X3 इस बार प्रीमियम डिज़ाइन के साथ आने वाला है। Realme X3 glass body के साथ आने वाला है। जी हाँ, आगे और पीछे दोनों ही तरफ इसके ग्लास मिलने वाला है, जिस पे ग्लॉसी फिनिश का परत चढ़ा हुआ होगा। तो देखा जाए तो डिज़ाइन एकदम औसम किस्म का होने वाला है। डिज़ाइन के बाद हम अब हम इसके डिस्प्ले के बारे में जानते हैं। बताया जा रहा है कि Realme X3 जो चाइना में लॉन्च हुआ था Realme X50M, उसी का रिब्रांडेड वर्जन होने वाला है। तब तो इसमें 6.57 इंच का full HD plus IPS LCD panel देखने को मिलेगा। वैसे तो ये एमोलेड पैनल नहीं होगा और जो फिंगरप्रिंट सेंसर होगा वो साइड माउंटेड होगा, तब भी ये display one of the best display माना जा रहा है अपने प्राइस रेंज में। अब चलिए Realme X3 के परफॉर्मेंस के बारे में जानते हैं। Realme X3 में स्नैपड्रैगन 765G एक वर्दी अपर मिड रेंज चिपसेट देखने को मिलेगा, जिसके साथ एड्रीनो 620 GPU भी मिलने वाला है। एड्रीनो 620 GPU बहुत ही अच्छा है, खासकर बहुत सारे अच्छे गेमों को खेलने के लिए। तो देखा जाए तो Realme X3 का परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा होने वाला है। परफॉर्मेंस के बाद अब हम इसके सॉफ्टवेयर और यूजर इंटरफेस के बारे में जानते हैं। Realme X3 में realme UI मिलने वाला है, जो कि एंड्रॉयड 10 पे बेस्ड होगा और जल्द ही 4-5-6 महीना के अंदर ही इसमें एंड्रॉयड 11 का भी फीचर्स मिलने वाला है। Realme UI बहुत ही फीचर ओरिएंटेड यूजर इंटरफेस है। इसमें बहुत सारे फीचर्स आते हैं, जैसे dark mode, three finger screenshot, scroll down screenshot वगैरह वगैरह। तो देखा जाए तो सॉफ्टवेयर भी realme का एकदम अच्छा होने वाला है, लेकिन अगर ये स्टॉक एंड्रॉयड होता तो ज़्यादा अच्छा होता। अब चलिए Realme X3 के कैमरा सेटअप के बारे में जानते हैं। Realme X3 में रियर साइड पर क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का होगा और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा होगा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा होगा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा होगा। आजकल इस तरह का क्वाड कैमरा का सेटअप तो एक तरह का ट्रेंड बन चुका है, तभी ये कैमरा ठीक ठाक होने वाला, अच्छा होने वाला है। और फ्रंट साइड पर सेल्फी के लिए एक 16 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर होने वाला है और दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर होने वाला है। तो डुअल कैमरा होने वाला है सेल्फी के लिए। अब सेल्फी के बाद इसके बैटरी कैपेसिटी और चार्जिंग के बारे में जानते हैं। Realme X3 में कंपटीशन वर्दी 4200 mAh का बैटरी मिलने वाला है और इसको फुल चार्ज करने के लिए 30 वाट का फास्ट चार्जर बॉक्स में ही देखने को मिलेगा। वैसे तो अगर 5000 mAh का बैटरी होता तो अच्छा होता, लेकिन इसमें 30 वाट का चार्जर है तो ये बहुत अच्छी बात है। अब फाइनली Realme X3 के Price और इंडिया Launch date के बारे में जानते हैं। जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि माधव सेठ ने बता चुका है कि 25 जून को इंडिया में Realme X3 और सीरीज लॉन्च होने वाला है। तो Realme X3 25 जून को इंडिया में लॉन्च हो जाएगा और इसका Price लगभग 19 से 20 हज़ार होने वाला है। बहुत सारे यूट्यूबर्स तो बोल रहे हैं कि इसका Price 15-16 होने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि आपको 15-16 हज़ार में तो 720G मिलता है और 20, 21, 19 हज़ार के बीच में 765G मिल सकता है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये फ़ोन कमेंट्स में ज़रूर बताएं और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इस तरह के वीडियो को और देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.